हेलो गाइस, अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं और आप 10th क्लास के बाद Biology लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आप शुरू से आखिरी तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक आपने class 10th तक Science subject जानते थे, जिसके अंदर आपको तीन सब्जेक्ट पढ़ना होता था, फिजिक्स, केमिस्ट्री और Biology. और 10th क्लास के बाद जैसे ही आप इंटरमीडिएट में जाते हैं और आप अपना Science स्ट्रीम को चूज़ करते हैं तो जस्ट इसके अंदर सब्जेक्ट भी आपको चूज़ करने पड़ते हैं। अगर आप Biology को अपना स्ट्रीम बनाना चाहते हैं तो आप जान लें कि Biology के अंदर भी दो स्ट्रीम होते हैं, जिसे कहते हैं हम जूलॉजी और बॉटनी। इसके बारे में और भी जानकारी लेंगे। इससे पहले आइए जानते हैं Biology के बारे में कुछ बेसिक सी बातें जो कि आपको पता होनी चाहिए। तो Biology जो है ये दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, बायो और लॉजी। एक बात और है, क्या आप जानते हैं बायो का मतलब लाइफ यानी जीवन और लॉजी का मतलब स्टडी, अध्ययन करना होता है, जिसका अर्थ होगा स्टडी ऑफ लाइफ, मतलब जीवन का अध्ययन करना। अगर आप डेफिनेशन की बात करें तो आप कह सकते हैं कि the branch of science in which we study about life, it is known as biology. और जानते हैं Biology शब्द का प्रयोग किसने किया? ऐसे दो महान साइंटिस्ट थे जिनका नाम था लैमार्क और ट्रेविरेनस, जिन्होंने 1801 में Biology शब्द का प्रयोग किया। Biology शब्द का प्रयोग तो लैमार्क और ट्रेविरेनस ने किया, लेकिन अगर आपसे जीव विज्ञान का पिता यानी father of biology पूछा जाता है तब आपका आंसर होगा एरिस्टोटल। और जूलॉजी और बॉटनी का बात करें तो मैं आपको बता दूं, जूलॉजी में एनिमल से रिलेटेड स्टडी करते हैं और बॉटनी में प्लांट से रिलेटेड स्टडी करते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।